ओम श्री हनुमते नमः। राम भक्त हनुमान जी की कृपा अगर हो जाए तो आपके हर मुसीबत टली ही टली। आपके पास कैसी भी समस्या हो, आपके घर में धन का आगमन ना होता हो, आपका व्यापार किसी ने बंधन कर दिया हो, आपके घर में कोई तंत्र बाधा हो, आपके घर में बीमारी हो या आपसी ग्रह कलह या अनबन हो, हर समस्या का निवारण सीताराम अनुरागी हनुमान में है। हनुमान जी की कृपा पाने के लिए आप मंगलवार या शनिवार को उपवास रखिए, खास करके मंगलवार को। चमेली के तेल का दीपक जलाइए और हनुमान जी की सिद्धि प्राप्त करिए। हनुमान जी को चमेली के तेल का दीपक बहुत प्रिय है और पीला सिंदूर लगाइए। चमेली के तेल की दो बूंद लीजिए, सिंदूर में डालिए और वो सिंदूर हनुमान जी को चढ़ाइए और हनुमान जी के मंत्र का जाप कीजिए। हनुमान जी का वैसे तो मुख्य मंत्र है ओम श्री हनुमते नमः या फिर ओम हरि मरकट मरकटाय वम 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 फट स्वाहा। इस मंत्र से शत्रु नाश भी होता है, तंत्र नाश होता है, ग्रह बाधा दूर होती है और आपकी लगभग हर मुसीबतें अपने आप ही भाग जाएंगी। हनुमान जी को सच्चे दिल से याद कीजिए और रोज इस मंत्र का एक माला कीजिए, या तो यह मंत्र या तो ओम श्री हनुमते नमः। लेकिन अगर आप किसी विशेष प्रयोजन से हनुमान जी को याद कर रहे हैं तो आप कम से कम दस माला रोज कीजिए। दस माला रोज कीजिए और इकतालीस दिन तक आपकी हर मुसीबतें अपने आप दूर हो जाएंगी। हनुमान जी की वंदना कीजिए और उनसे प्रार्थना कीजिए कि हनुमान जी आप हमारी मुराद पूरी करें और हमारी सभी मुसीबतों को दूर कर दें। और एक चीज़ का विशेष ध्यान रखना है कि आपको प्याज, लहसुन, मांस, मदिरा का सेवन बिल्कुल नहीं करना है। हनुमान जी की भक्ति में ये सब बिल्कुल ही वर्जित है। साधना काल आप सवेरे या रात को सोते समय भी कर सकते हैं, लेकिन हाँ, एक बार अगर आप बैठे दस माला करने तो दस माला करके ही उठे। दस माला करने में आपको मुश्किल से बीस से पच्चीस मिनट लगेंगे। एक माला को दो से ढाई मिनट। एक बार याद हो जाएगा, प्रैक्टिस हो जाएगी तो बहुत ही स्पीड में जाप होगा। और एक बार आपका मंत्र कार्य करने लगेगा तो आपकी हर मुसीबतें दूर हो जाएंगी। फिर आप केवल कर्म कीजिए, मेहनत कीजिए, आपको सफलता मिलनी ही मिलनी है। जय श्री राम, जय हनुमान, ओम श्री हनुमते नमः।